दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Samrat sir mathematics पर। आज के इस वीडियो में आप जानेंगे जो भी स्टूडेंट मैट्रिक के स्टूडेंट कंपार्टमेंटल एग्जाम में पास हुए हैं, वे कब से कब तक इंटर में नामांकन के लिए आवेदन कर सकते हैं और उनका जो है मेरिट लिस्ट कब जारी किया जाएगा और उनका नामांकन कब से होगा, उसी से संबंधित यहाँ पर न्यूज़ है। यहाँ पर आप लोग कंपार्टमेंटल के परीक्षा का रिजल्ट आप लोग जानते ही हैं कि इकतीस पाँच दो हज़ार उन्नीस को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जारी किया मैट्रिक कंपार्टमेंटल का। तो देख सकते हैं कि दिनांक इकतीस पाँच दो हज़ार उन्नीस को जारी माध्यमिक कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा 2019 के के परीक्षा फल में उत्तीर्ण विद्यार्थी जो राज्य के विभिन्न इंटरमीडिएट स्तरीय शिक्षण संस्थानों में नामांकन के लिए इच्छुक एवं योग्य हैं अथवा ऐसे विद्यार्थी जो पहले अनुत्तीर्ण फेल थे किंतु वार्षिक मैट्रिक परीक्षा 2019 की स्क्रूटनी के परिणाम आने के फलस्वरूप उत्तीर्ण हो गए हैं, उन्हें सूचित किया जाता है। यानी जो भी स्क्रूटनी के रिजल्ट में पास हो चुके हैं, स्पेशल एग्जाम कंपार्टमेंटल की जो हुई है उनमें पास हो चुके हैं। तो पहला देखिए कि दिनांक इकतीस पाँच दो हज़ार उन्नीस को जारी माध्यमिक कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा 2019 के परीक्षा फल में जो विद्यार्थी उत्तीर्ण होने के कारण प्लस टू इंटर कक्षा में नामांकन के लिए योग्य हो गए हैं अथवा जो पहले अनुत्तीर्ण थे, फेल थे, किंतु वार्षिक मैट्रिक परीक्षा 2019 के स्क्रूटनी के परिणाम आने के बाद फलस्वरूप उत्तीर्ण हो गए हैं, ऐसे विद्यार्थी ओ एफ एस एस के वेबसाइट यहाँ पर आप देख सकते हैं W W W dot O F S S Bihar dot in पर दिनांक चार छः दो हज़ार उन्नीस से दस छः दो हज़ार उन्नीस तक ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। यानी आप चार जून से लेकर के दस जून तक जो है कंपार्टमेंटल वाले जो भी विद्यार्थी हैं ये फॉर्म भर सकते हैं, अर्थात जो छूट भी गए थे एनुअल एग्जाम में वे भी भर सकते हैं। अतः ऐसे विद्यार्थियों के द्वारा भरे गए ऑनलाइन फॉर्म के आधार पर समिति दिनांक उन्नीस छः दो हज़ार उन्नीस को जारी किए जाने वाले द्वितीय चयन सूची में विद्यार्थियों को नामांकन का अवसर प्रदान किया जाएगा। तो यानी इनका जो है मेरिट लिस्ट उन्नीस छः दो हज़ार उन्नीस को जारी किया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अतः ऐसे विद्यार्थी जो माध्यमिक कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा 2019 के लिए परीक्षा फल में उत्तीर्ण होने के कारण प्लस टू इंटर कक्षा में नामांकन के लिए योग्य हो गए हैं अथवा जो पहले अनुत्तीर्ण थे किंतु वार्षिक माध्यमिक परीक्षा वार्षिक मैट्रिक परीक्षा 2019 के स्क्रूटनी परिणाम आने के बाद फलस्वरूप उत्तीर्ण हो गए हैं, यानी जो भी स्क्रूटनी के रिजल्ट आने के बाद पास कर चुके हैं वे भी कर सकते हैं आवेदन। उसके बाद है इनके लिए है कि कट ऑफ मार्क देख ले, यानी वेबसाइट पर जा कर के कट ऑफ मार्क देख लीजिए कि किस कॉलेज का कट ऑफ कितना रहा है और उसके अनुसार आप क्या कीजिए कि कॉलेज चूज कीजिए ताकि आपका नाम आ सके। फिर है कि इसके पश्चात वे दिनांक चार छः दो हज़ार उन्नीस से दस छः, मतलब ये स्क्रूटनी वाले भी चार जून से लेकर के दस जून तक आवेदन कर सकते हैं।
उसके बाद है कि अधिकतम जो है आप पाँच कॉलेज चूज़ सकते, अधिकतम बीस कॉलेज आप चूज़ कर सकते हैं। कम से कम पाँच गो कॉलेज चूज़ करना ही होगा। आपको क्या करना है कि आपका जिसमें मन है एडमिशन कराने का, पहले विकल्प में उस कॉलेज को देना है, फिर दूसरे कॉलेज का विकल्प, तीसरे, ऐसे जैसे जैसे आपका चॉइस घटते जाता है, इस प्रकार से क्रम में लगाए। तो उन्नीस सौ को जो द्वितीय मेरिट लिस्ट जारी होगी उनमें उनका नाम आएगा, फिर उनको कॉलेज अलॉट किया जाएगा और उसके बाद वे उस कॉलेज में जा कर के अपना नामांकन करवा सकते हैं। जब वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बिहार बोर्ड नामांकन से संबंधित अलेवन ट्वेल्थ का मैथमेटिक्स सॉल्यूशन इस चैनल पर आपको मिलेगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूँ आपको सूचना मिल जाए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।